नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त अजय कुमार यादव। एक बार फिर से हाजिर हूं इतिहास के पन्नों से एक नई कथा लेकर। ऋग्वेद से लेकर रामायण, महाभारत, पुराणों के अंदर इंद्र और वृत्रासुर की युद्ध की कथाएं भरी पड़ी है। और कथा कुछ इस प्रकार है कि वृत्रासुर त्वष्टा का पुत्र था। त्वष्टा उस समय के एक प्रबल देवता थे। त्वष्टा के एक पुत्र विश्वरूपा हुआ और विश्वरूपा अपने बल और शक्ति के कारण बहुत ही प्रभावशाली बन गया। इंद्र को भय सताने लगा कि विश्वरूप इंद्रलोक पर अपना अधिकार जमा सकता है और उसका पद जा सकता है, इसलिए इंद्र ने विश्वरूपा की हत्या कर दी। त्वष्टा इससे बहुत ही नाराज हुआ। उसने एक विशाल यज्ञ का आयोजन किया। उस विशाल यज्ञ से उसे एक वृत्रासुर नामक पुत्र की प्राप्ति हुई। त्वष्टा ने अपने पुत्र वृत्रासुर को आदेश दिया कि ऐसे ऐसे तुम्हारे अग्रज भ्राता की हत्या इंद्र के द्वारा की गई है, तुम उसका बदला लो। वृत्रासुर यह सुनकर गंधमादन पर्वत पर चला जाता है तथा वहां भगवान ब्रह्मा की तपस्या करने लगता है। लगातार सौ वर्ष तक तपस्या करने के उपरांत भगवान ब्रह्मा प्रकट होते हैं और वृत्रासुर उनसे वरदान लेता है कि न तो मैं किसी गीले सूखे अस्त्र शस्त्र से मरूं, न किसी लोहे या कठोर धातुओं से बने हुए अस्त्र शस्त्र से मरूं। इसके बाद वृत्रासुर देवलोक के ऊपर धावा बोल देता है। इंद्र और अन्य देवता जो होते हैं उनसे युद्ध कर करते थक जाते हैं, लेकिन वृत्रासुर इंद्र को पराजित कर देता है तथा स्वयं इंद्रलोक का अधिपति बना जाता है और अपने अनुसार इंद्रलोक का शासन संचालित करने लगता है। वृत्रासुर देवताओं के नगरों पर आक्रमण कर देता है और देवताओं के सभी नगरों को लूट लिया जाता है। देवता वृत्रासुर के अत्याचार से त्रस्त होकर पहाड़ी और नदी नालों में जाकर के छिप जाते हैं। वे देवता सभी मिलकर के भगवान शिव के पास जाते हैं और इसका कोई उपाय पूछते हैं, लेकिन भगवान शिव उन्हें मना कर देता है कि वृत्रासुर को मारने का कोई उपाय नहीं है। वे सभी विष्णु और ब्रह्मा जी के पास जाते हैं। अंत में भगवान शिव को दया आ जाती है और वो उन्हें यह कहते हैं कि अगर महर्षि दधीचि की हड्डियों से बने हुए हथियार से वृत्रासुर के ऊपर प्रहार किया जाए तो वृत्रासुर की मौत हो सकती है। उस समय महर्षि दधीचि जीवित थे और वृत्रासुर का एक अंगरक्षक राक्षस कालकेय था जो कि बहुत ही अधिक शक्तिशाली था और वो उसकी रक्षा करते थे। सभी देवता लाइन में लगकर के महर्षि दधीचि के पास जाते हैं और क्षमा याचना करते हुए उनसे ये रखते हैं कि हमें हमारे प्राणों की रक्षा के लिए आपकी हड्डियों की जरूरत है। महर्षि दधीचि जब ये सुनते हैं तो वे स्वेच्छा से अपने प्राणों का त्याग कर देते हैं और इंद्र महर्षि दधीचि की हड्डियों से एक वज्र का निर्माण करते हैं जिससे वृत्रासुर का वध किया जा सके। अब इंद्र और वृत्रासुर का आपस में युद्ध होता है। इंद्र महर्षि दधीचि की हड्डियों से बने हुए वज्र से वृत्रासुर के ऊपर प्रहार करते हैं और वज्र के प्रहार से वृत्रासुर का पहाड़ के समान विशाल शरीर भूमि के ऊपर गिर जाता है। वज्र के प्रहार से ही उसके बॉडीगार्ड कालकेय की भी मृत्यु हो जाती है। यह वज्र विश्वकर्मा के द्वारा बनाया गया था, जो वृत्रासुर कभी इंद्र और सभी देवताओं को पराजित करके भगा देता है। एक बार तो युद्ध के अंदर वह इंद्र को मुंह में भी निगल लेता है, जो बाद में सभी देवताओं के सहयोग से बाहर निकाला जाता है, उसकी मृत्यु हो जाती है। शोधकर्ता मानते हैं कि वृत्रासुर का मूल नाम वृत्र था, जो शायद असीरिया का अधिपति था। पारसियों की जेंदा अवस्था में भी उसका उल्लेख मिलता है। वृत्र ने आर्यों पर आक्रमण किया था और उन्हें पराजित करने के लिए अद्विसूर नामक देवी की उपासना की थी। इंद्र और वृत्रासुर के इस युद्ध का सभी संस्कृति और सभ्यताओं पर गहरा प्रभाव पड़ा। तभी तो होमर के इलियड के ट्राई युद्ध, यूनान के जियस और अपोलो नामक देवताओं की कथाएं भी इससे मिलती जुलती है। इससे पता चलता है कि तात्कालीन विश्व पर इंद्र और व्रत युद्ध का कितना व्यापक प्रभाव पड़ा। प्रिय मित्रों, आज का वीडियो कैसा लगा? वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। हम इसी प्रकार की ऐतिहासिक पौराणिक जानकारी आपके लिए लेकर आते रहते हैं, जो कि तथ्यों पर आधारित होती है। इसलिए अपने भाई को सपोर्ट करते रहें। जय हिंद, जय भारत।